नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। अपने आप को कट्टर ईमानदार बताने वाले दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal शराब घोटाले मामले में तिहाड़ जेल में बंद है और हर दिन केजरीवाल को बड़े-बड़े झटके लग रहे हैं। आज एक साथ कई ऐसी खबरें सामने आई जो केजरीवाल के लिए बड़ी मुसीबत पैदा कर सकती है। पहला झटका केसीआर की बेटी और बीआरएस नेता के कविता को लगा है। राउज एवेन्यू कोर्ट ने के कविता की अंतरिम जमानत खारिज कर दी है। तो वहीं केजरीवाल के दो चहेतों पर ईडी का हंटर चला है। आप नेता Durgesh Pathak और केजरीवाल के पीए Bibhav Kumar को ईडी ने समन कर आज पूछताछ के लिए बुलाया था। ये दोनों ही अब ईडी के जाल में पूरी तरह से फंस चुके हैं। तो वहीं संजय सिंह जेल से बाहर भले आ गए हैं, पर कानूनी लड़ाई में वो फंसते जा रहे हैं। पीएम मोदी की डिग्री पर टिप्पणी करने के मामले में आज संजय सिंह को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने समन को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया। तो वहीं Aam Aadmi Party में भी अंदरूनी फूट बढ़ती जा रही है। तो कैसे केजरीवाल चारों तरफ से बुरे फंसते जा रहे हैं, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कहीं से भी कोई राहत की खबर क्यों नहीं सामने आ रही है? आज क्या-क्या बड़े-बड़े झटके लगे?
देखिए, राहत की खबर तो दूर, दिल्ली के तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर को आज जेल के अंदर पांच बुरी खबरें मिली।
जी।
पांच ऐसी ऐसी खबरें जिससे वो बिल्कुल बौखला गए होंगे कि ये क्या हो रहा है, हमारी सारी प्लानिंग, सारा कुछ जो धरा का धरा रह गया। कहां हमने ये सोचा था कि दिल्ली का बेटा खुद को बता के, दिल्ली के महिलाओं का भाई बता के, वो जेल के अंदर वो बार, आयरन बार्स के पीछे खुद को एक असहाय उस तरह की तस्वीर लगाकर लोगों की सिंपैथी बटोरने में वो कामयाब हो जाएंगे। कहां इसने सोचा था कि मैं जेल गया तो दिल्ली की जनता सड़कों पे आ जाएगी। सब मिट्टी में मिल गया। आज जो पांच बुरी खबर आई है, दो ईडी से, एक हाई कोर्ट से, एक सुप्रीम कोर्ट से और एक पार्टी के अंदर से। तो पहले कहां से शुरू किया जाए? सुप्रीम, पहले ईडी से शुरू करते हैं, क्योंकि ईडी पे ज्यादा ध्यान है उसका। दिल धक धक कर रहा है कि आज ईडी ने क्या किया। ये तमाम जो कोशिश जो चल रही थी कि लोगों को इकट्ठा करना है, उपवास करना है, ये करना है, वो करना है, दरअसल ये दबाव डालने के लिए, लेकिन असर उल्टा पड़ा। लोग आए नहीं, समर्थन मिला नहीं, ईडी की जो हिम्मत है और बढ़ गई। तो पहली खबर जो उनको जो बुरी ये मिली कि उनके पीए जो उसका राजदार है, एक बात समझ लीजिए, ये जो Bibhahv Kumar नाम का शख्स है वो Kejriwal के सारे डीलिंग्स को वो जानता है और जितना उसको Kejriwal के बारे में मालूम है, Aam Aadmi Party में किसी को उसके इतना एक्सेस नहीं है।
जी,
वो कहते हैं ना कि राजा की जान वो तोते में, तो राजा है कौन? Kejriwal. तोता कौन है? ये Bibhahv Kumar.
हमराज में।
बस सारी चीजों को वो जानता है। आज ईडी ने उसको ही उठा लिया कि आओ जरा वार्तालाप करना है। अब किस लिए करना है? दो तीन चीजें हैं, अभी उसकी पूरी डिटेल आई नहीं है, लेकिन दो तीन चीजें हैं, इसलिए उसको पहले भी उसको बुलाया गया था। और ये जानकारी आई थी ईडी के सूत्रों के मुताबिक कि इसने भी फोन डिस्ट्रॉय किया था और ये माना जा रहा है कि पूरे घोटाले को जो वो नजर रखता था Kejriwal कि क्या करना है, किससे मिलना है, किससे पैसा उठाना है, कैसे क्या करना है, वो खुद नहीं करता था। The instructions were sent out through PA mister Bibhav. अब उनको बुला लिया गया। पिछली बार भी कोर्ट में ऑलरेडी ईडी बता चुकी है, सीबीआई बता चुकी है कि कुल मिलाकर के 171 फोन, 171 फोन्स वेर डिस्ट्रॉयड। जैसे ही सीबीआई की जांच शुरू होती है उसमें इसका भी फोन था। अब दिक्कत यह है कि जो पिछली बार बुलाया गया और इस बार जो बुलाया गया है उसमें फर्क यह है कि कई सारे गवाह उन्होंने Kejriwal के रोल और पूरे इस घोटाले के मॉडस ऑपरेंडी के ऊपर बयान दिए हैं। वही पूछताछ के लिए बुलाया गया। अभी यह सिलसिला खत्म नहीं होगा। तो ये जब तक उसको पता चल पाता कि भाई Bibhahv Kumar अंदर है, दूसरी खबर आ गई कि विभव के पीछे पीछे दो बजे उसको उसके एक और हमराज दुर्गेश को भी बुला लिया गया है। ये Durgesh Pathak जो है ये विधायक भी है और Kejriwal का बड़ा खासम खास है। अब इसको क्यों बुलाया गया? उसको इसलिए बुलाया गया क्योंकि जब विजय नायर क्या ईडी ने छापेमारी की थी तो वो उसके घर में ही बैठा था, उसके घर में ही बैठा था। और उस वक्त भी Durgesh Pathak के फोन को ईडी ने सीज कर लिया था।
तो उसके सामने वही डंप लिया गया और उससे सवाल जवाब किए गए। तो ये दो खबरें Kejriwal को इसलिए परेशान करेगी क्योंकि ये दोनों ऐसे शख्स हैं जो डायरेक्टली Kejriwal को रिपोर्ट करते थे, डायरेक्टली, कोई दूसरा थर्ड पर्सन नहीं है। इन दोनों को Kejriwal के पास डायरेक्ट एक्सेस था। अब Durgesh Pathak को आपने इसलिए गोवा का इंचार्ज बनाया था, गोवा में पैसा कहाँ कैसे, तो वो सारी चीजों को वो जान रहा है, इसलिए उससे पूछताछ के लिए बुलाया गया।
ये तो हो गई कि Kejriwal के दो चहेतों की बात कि कितना बड़ा झटका लगा है। बात संजय सिंह की करें, जेल के बाहर तो हैं, लेकिन मोदी डिग्री विवाद में सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लग गया।
एक और खबर आ गई इनको सुप्रीम कोर्ट से। यह सिर्फ मामला संजय सिंह का नहीं है, आरोपी इसमें संजय सिंह और Kejriwal भी है। केस दोनों के ऊपर है। क्रिमिनल डिफेमेशन का जो गुजरात यूनिवर्सिटी ने किया है उस केस में जिसमें ये प्रधानमंत्री मोदी का सर्टिफिकेट मांग रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया था कि भाई प्रधानमंत्री मोदी ने पूरी ताकत लगा दी है कि अपने बोगस, और उसने कह दिया भाई फर्जी, फर्जी सर्टिफिकेट है, फर्जी डिग्री है। तो गुजरात यूनिवर्सिटी ने क्रिमिनल डिफेमेशन का केस डाल दिया।
हम्म।
तो मेट्रोपॉलिटन कोर्ट के अंदर ये सारी चीजें चल रही थी, समन किया गया, तो उसके खिलाफ ये हाईकोर्ट गए। तो हाईकोर्ट में ये कहा गया कि भाई साहब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो है, लेकिन आप दूसरे को इस तरह से बदनाम नहीं कर सकते। किसी आपका जो मेन जो डिफेमेशन क्या है, इनके खिलाफ केस क्या है, आप प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर ही सिर्फ बात नहीं कर रहे हो, आप ये कह रहे हो गुजरात यूनिवर्सिटी से फर्जी डिग्री मिलती है। तो ये हजारों हजार लोग जो पढ़ के निकले हैं उनके डिग्री के ऊपर भी सवाल है। तो हाईकोर्ट में जब राहत नहीं मिली तो वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हुए थे।
हम्म।
तो आज जिसके ऊपर फैसला हुआ, जब फैसला हुआ तो जज ने कहा कि भाई आप वापस जाइए, मतलब समन जो है वो अभी भी जारी है। और ये केस इसलिए डेंजरस है क्योंकि ऐसे ही क्रिमिनल डिफेमेशन के केस में राहुल गांधी के साथ क्या हुआ था, राहुल गांधी की सदस्यता चली गई थी, गई थी ना, फिर तो सुप्रीम कोर्ट से उसको आ, स्टे लग गया ऑर्डर के ऊपर, अदरवाइज उनकी तो अब इसमें भी दो साल की सजा है। अगर इस केस में अगर सजा मिल जाती है दो साल की, तो ये संजय सिंह और Kejriwal आठ साल तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे।
जी।
तो ये कितना बड़ा झटका है। अब ये झटका साहब खत्म होते हैं, दिल्ली हाईकोर्ट से खबर आ गई। खबर क्या आई? खबर ये आई कि ईडी ने कोर्ट में दावा किया, ये के कविता का केस है, वो इंटरिम बेल के लिए उन्होंने अप्लाई किया था और जो अप्लाई किया तो कोर्ट ने उनके इंटरिम रिलीफ के लिए जमानत की अर्जी को खारिज कर दिया।
खारिज
ईडी ने वहां क्या खुलासा किया? ईडी ने कहा कि माय लॉर्ड, हम लोग बहुत बड़े ब्रेक थ्रू के पास खड़े हैं, हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे सबूत और मिल गए हैं। और अब तो ये खबर आ रही है, ईडी ने जो वहां दावा किया कि कई सारे विटनेसेस को डराया धमकाया जा रहा है कि क्योंकि अब इस चारों तरफ से ये लोग फंस गए, वो थ्योरी नहीं चलेगी भाई, उनके भी वकील भाई के कविता भी कह सकती है कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, यहाँ छापेमारी की, कहाँ है मनी ट्रेल, पैसा कहाँ है, इतना करोड़ रुपए है तो कहीं तो मिलेगा, पांच रुपया दस रुपया कहीं, यही दलील दे रहे थे, सारी दलीलें दे दी लेकिन बेल नहीं मिला। ये खबर केजरीवाल के लिए डराने वाली इसलिए भी है कि ये भी अब मूव कर रहे हैं। जब हाईकोर्ट में आपको रिलीफ नहीं मिल रहा, लोअर कोर्ट में नहीं मिल रहा, राउज एवेन्यू कोर्ट में नहीं मिल रहा, तो जब के, के कविता को नहीं मिल रहा तमाम ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के ऊपर कि महिला है तो बच्चे हैं तो उसका एग्जाम, तो फिर केजरीवाल को भी बेल नहीं मिलेगा।
जी।
तो ये तो चार खबरें कोर्ट और ईडी से आ गई। पांचवी खबर जिसको लेकर के ज्यादा परेशान है, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया Aam Aadmi Party की तरफ से और बताया गया कि हम जेल के बदले वोट से जवाब देंगे। ये कैंपेन की, घर घर जाएंगे, घर घर लोगों को बताएंगे कि आपके बेटे को जो है, केजरीवाल को जो है वो जब जेल में डाल दिया मोदी ने, है भाई जब से वो जेल गया तब से तो रोज कर रहे हो, है रोज कर रहे हो। कहां है वो 97% लोग दिल्ली के जिन्होंने आपने दावा किया कि 97% लोग कह रहे हैं कि जेल से ही चलेगी सरकार? कोई आया नहीं प्रोटेस्ट में, उपवास करने भी कोई नहीं आया। लेकिन ये बातें तो अपनी जगह पे कि फेलियर हो रहा है संगठन जो है केजरीवाल की गिरफ्तारी को वो मास मोबिलाइजेशन करने में वो फेल रही है, लोगों को कन्विंस करने में फेल हुई है। तो ये तो अलग चल ही रहा था, लेकिन आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ उसमें से आतिशी गायब और सौरभ भारद्वाज गायब, चार लोग बैठे हुए थे, दिलीप पांडे भी नहीं, भारती भी नहीं, आतिशी मार्लेना नहीं, सौरभ भारद्वाज नहीं। क्या चल रहा है भाई?
क्या चल रहा है? पुराने लोग नजर आए और नए लोग जो टेलीविजन चैनलों पे अभी एकदम चमक रहे थे, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन लोगों को साइड लाइन कर दिया गया है और ये बताया जा रहा है कि संजय सिंह ने इन लोगों को दिल्ली से बाहर की ड्यूटी लगा दी है, असम जाओ, मतलब इधर नहीं आना, वो चार दिन के लिए असम।
बड़े नेताओं ने मोर्चा संभाल लिया है।
और बड़े नेताओं ने, इसका मतलब है कि पार्टी के अंदर भी दो फाड़ जो है वो अब साफ-साफ नजर आ रहा है। तो ये जो केजरीवाल ये सोच रहे थे ख्याली पुलाव बना करके कि मैं जेल जाऊंगा तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जनता आ जाएगी, इंट्रोस्पेक्शन करने का समय है Aam Aadmi Party के लोगों को भी, समर्थकों को भी, और वो मीडिया के कुछ लोग जो केजरीवाल के समर्थन में अभी भी कुतर्क दे रहे हैं। Smell the coffee, the story is gone. Kejriwal की कहानी खत्म होने की कगार पे है, यही हकीकत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो आज केजरीवाल को आज एक साथ कई बड़े झटके लगे हैं। कहीं से भी कोई राहत की खबर केजरीवाल के लिए सामने नहीं आ रही है। जेल से बाहर आने का रास्ता बंद होता जा रहा है तो बाहर Aam Aadmi Party के नेताओं के बीच में आपसी लड़ाई भी शुरू हो चुकी है। आज Aam Aadmi Party ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के विरोध में जेल का जवाब वोट से अभियान शुरू तो किया, पर इसका भी विरोध शुरू हो गया है। जनता ने केजरीवाल को नकार दिया है। तो Aam Aadmi Party की बढ़ती मुसीबतों पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।